शासन तंत्र से संबंधित कुछ उपयोगी सुझाव, पंडित Shriram Sharma Acharya. समाज संगठन का सशक्त स्वरूप अब सरकार को ही माना जाना चाहिए। कोई समय था जब अनुभवी, ईमानदार और प्रतिष्ठित व्यक्तियों को पंच बना दिया जाता था और वे सद्व्यवहार की सत्परंपराएं चलाते रहने के लिए निरंतर प्रयत्नशील रहते थे। ऐसे अवसर कम ही आते थे जिनमें सामाजिक मर्यादाओं का उल्लंघन किया गया हो और अपराधियों को प्रताड़ना, भर्त्सना एवं क्षतिपूर्ति के लिए बाधित होना पड़ा हो। इस प्रक्रिया में निश्चय को कार्यान्वित करने में विलंब भी नहीं लगता था। वादी प्रतिवादियों के सिर पर न्याय व्यवस्था का कोई खर्च भी नहीं पड़ता था। गवाहों की खाना पूरी करने की अपेक्षा पंच लोग ही झंझटों की तह तक जाकर वस्तु स्थिति का पता लगा लेते थे। साक्षी मात्र प्रतिष्ठितों की, न्यायप्रिय लोगों की ही उपयुक्त मानी जाती थी। भाड़े के अप्रामाणिक व्यक्तियों की भीड़ लगाने की कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ती थी। दूर न्यायालयों में जाने का खर्च भी नहीं पड़ता था और समय भी व्यर्थ नहीं जाता था। पंचायतें सत्प्रवृत्तियों के संचालन और दुष्प्रवृत्तियों के दमन का कार्य स्वयं ही कर लेती थीं। उनके पीछे लोकमत होता था, इसलिए निर्देशनों के उल्लंघन की हिम्मत भी किसी की नहीं पड़ती थी। केंद्रीय सरकार को हस्तक्षेप तब करना पड़ता था जब पंचायतों के निर्णय से अधिक का कोई झंझट सामने आता था। देशों की सीमा सुरक्षा की ज़िम्मेदारी भी वे सरकारें ही उठाती थीं। उनके खर्च के लिए लोग अपना उपार्जन का छठा अंश राज्य कोष में पहुंचा देते थे। अब वह समय नहीं रहा, पंचायतें दुर्बल हो गईं। उसका कार्य सरकार को करना पड़ रहा है। शिक्षा, चिकित्सा, संचार, परिवहन आदि के लोकोपकारी कार्य भी उसी के जिम्मे हैं और अपराधों, अपराधियों से भी वही निपटती है। बाह्य आक्रमणों एवं आंतरिक विग्रहों को दबाना भी उसी का काम है। अपने देश में प्रजातंत्र है। प्रजा द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि ही सरकार के छोटे बड़े संस्थानों को चलाते हैं। अफसर और कर्मचारी निर्धारित कार्यों की पूर्ति के लिए अपना पूरा समय लगाते हैं। शासन का स्वरूप जनता द्वारा जनता के लिए राज्य करना है। इसकी प्राथमिक और सर्वोपरि सत्ता मतदाता के हाथ में है। इसलिए सुशासन के लिए आवश्यक है कि मतदाता दूरदर्शी और विवेकवान हो। ऐसे व्यक्तियों को मत दें जो सुचरित्रता और सुव्यवस्था की कसौटी पर खरे सिद्ध हो सके। अपना परिचय और मंतव्य संक्षेप में मतदाता को बता दें। यह प्रचार कार्य इतना महँगा नहीं होना चाहिए कि प्रत्याशी को अपने बर्तन बेचने पड़े।
न मतदाता उनसे किसी प्रत्यक्ष परोक्ष रिश्वत की आशा करें। अच्छा हो प्रबुद्ध मतदाता ही चुनाव की प्रक्रिया अपने कंधों पर उठाए और प्रत्याशी को चापलूसी या धन बर्बादी के लिए बाधित न होना पड़े। जिस प्रकार प्रतिनिधि चुनने का जनता को अधिकार है, उसी प्रकार उसे यह भी अधिकार रहे कि अयोग्य या अपराधी सिद्ध होने पर उसे उसी मतदान द्वारा वापस बुला सके। सरकारी प्रतिनिधि संभाव एवं संविधान बनाती या नीति निर्धारित करती है। निर्णयों को कार्यान्वित करने का दायित्व अफसरों या कर्मचारियों का होता है, इसलिए उन्हें नियुक्त करते समय मात्र उनकी शिक्षा ही नहीं, पिछले जीवन की नीतिमत्ता एवं सेवा भावना भी परखी जानी चाहिए। इन दिनों यह नियुक्तियां 21 से 25 वर्ष तक की आयु वालों की होती हैं। इसमें परिवर्तन होना चाहिए। अनुभव 30 वर्ष से कम आयु में किन्हीं बिरलों में ही देखा गया है। अनुभवहीनों को मात्र शिक्षा के आधार पर महत्वपूर्ण पद देना गलत है। जिनका सरकार पर प्रभाव है, राजनीति में दखल है, वे बड़ी आयु के अफसरों की नियुक्ति पर जोर दें। वे आलसी प्रमादी न हों, रिश्वतखोरी न करें। इसकी जांच पड़ताल करते रहना सरकार का अपना काम है। इन दिनों जनता में रिश्वत देने वाले और अफसरों में लेने वालों की संख्या बढ़ गई है। फलतः अनुचित कार्य होते रहते हैं और उचित मार्ग अपनाने वालों को हैरानी का सामना करना पड़ता है। यह प्रक्रिया रोकी न जा सके तो न्याय और नीति के पैर उखड़ जाएंगे और अनौचित्य की तूती बोलेगी। न्यायपालिका एवं कार्यपालिका की कार्यविधि ऐसी हो कि कम से कम समय में प्रतिवेदनों का निपटारा हो जाया करे। इन दिनों निर्णयों में बहुत समय लगता है और तारीखें बार बार आगे बढ़ाई जाती रहती हैं। इसे लाल फीताशाही कहते हैं। इस कारण सरकार से जो आशा की जाती है वह बहुत महंगी पड़ती है। फलतः संबंध व्यक्ति बुरी तरह खींचते हैं और विश्वास उठ जाने से कानून अपने हाथ में लेने का प्रयत्न करते हैं। इस प्रक्रिया के कारण नए किस्म के नए उपद्रव उठ खड़े होते हैं, मूल बात पीछे रह जाती है। शासन तंत्र बहुत महंगा हो गया है, इसलिए हर क्षेत्र में टैक्सों की बढ़ोतरी निरंतर होती जाती है। शासन इतना खर्चीला न हो, आवश्यकता से अधिक लोग न रखे जाएं और इतना वेतन हो जितने में देश का मध्यवर्ती समाज गुजारा करता है। इन दो बातों पर ध्यान दिया जाए और कर्मचारियों की चुस्ती फुर्ती एवं ईमानदारी की विश्वस्त जांच पड़ताल होती रहे तो जनता और अफसरों के बीच जो खाई चौड़ी होती जाती है वह न हो।
इन दोनों के कारण सरकार की लोकप्रियता घटती है और जनसाधारण की देशभक्ति भावना में कमी आती है। लोग सरकारी निर्देशनों, सुझावों, योजनाओं पर ध्यान भी नहीं देते। यह स्थिति सरकार और जनता दोनों के लिए अशोभनीय है। अपराधियों को दंड मिलने की प्रक्रिया इतनी झंझट भरी तथा हल्की है कि उसका दबाव अपराधियों पर नगण्य जितना पड़ता है। उनमें से अधिकांश कानूनी पेचीदगियों के कारण तथा गवाह न मिलने के कारण छूट जाते हैं। जमानत पर छूट आने से वे फिर आतंक पैदा करते हैं और गवाहों को धमकाते हैं। यदि सचमुच ही अपराधों में, अपराधियों में कमी करना है तो दंड व्यवस्था कड़ी होनी चाहिए और पीड़ित पक्ष को गवाहियां जुटाने के दायित्व से मुक्त करना चाहिए। वस्तु स्थिति का पता लगाना सरकार और पंचायत तंत्र को किसी समन्वित समिति के हाथ सौंपा जाए, अन्यथा अपराधियों को दंड मिलना संभव न रहेगा। कर चोरी और काले धन की वृद्धि में जहां व्यापारी दोषी है, वहां कर लगाने और वसूल करने की वर्तमान पद्धति भी कम दोषी नहीं है। उत्पादन कर एक जगह लगा दिया जाए और हर साल का लेखा जोखा लेने में जो आमदनी बढ़े उस पर टैक्स ले लिया जाए। ऐसे ही दूसरे तरीके भी हो सकते हैं जिनके कारण कर चोरी और काले धन की अभिवृद्धि निरंतर होती जाती है। यदि यह दबाया हुआ पैसा खोला जा सके तो उससे उद्योग की वृद्धि हो सकती है और बेरोजगारी घट सकती है। देहाती उपयोग की वस्तुएं कुटीर उद्योग के अंतर्गत गांव में ही बने, बड़े मिलों को उनकी प्रतिद्वंदिता न करने दी जाए। सरकारी तंत्र के अंतर्गत कच्चा माल बने, बना माल खरीदने की व्यवस्था रहे तो लाखों बेरोजगारों को काम मिल सकता है। बेरोजगारी के कारण जो अनेक प्रकार के विघ्न पनप रहे हैं, उनमें रोकथाम हो सकती है। शिक्षा का ऐसा क्रम बने कि जूनियर हाई स्कूल या हाई स्कूल स्तर की शिक्षा को व्यापक बनाया जाए, उसको व्यक्तिगत आधार पर भी पनपने दिया जाए। जीवन में निरंतर काम आने वाले शारीरिक, मानसिक, पारिवारिक, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक विषयों का इस अनिवार्य शिक्षा में समावेश हो। इतिहास, भूगोल, रेखागणित जैसे काम न आने वाले विषयों का परिचय मात्र एक पुस्तक में करा दिया जाए। इसी बीच गृह उद्योग का व्यावहारिक शिक्षण भी चलता रहे। कॉलेज स्तर की शिक्षा को प्रोत्साहन न दिया जाए। जो विशेषज्ञ बनना चाहे उन्हीं के लिए कॉलेज के द्वार खुले रहें। नौकरी के लिए पढ़ाई का भ्रम विद्यार्थियों और अभिभावकों के मन से निकाल दिया जाए। विविध विषयों की रात्रि पाठशालाओं की नई व्यवस्था चले। महिलाओं के लिए मध्याह्न पाठशालाओं की इनमें साहित्यिक विषय कम और व्यावहारिक विषयों की बहुलता रहे। वार्षिक परीक्षाओं की पद्धति दोषपूर्ण है। उसमें अयोग्य लड़कों को हथकंडों के आधार पर उत्तीर्ण होने की बहुत गुंजाइश है। मासिक या द्विमासिक परीक्षाएं होने लगे, मात्र पुस्तकीय ज्ञान ही न आका जाए, वरन प्रतिभा, चरित्र एवं लोक सेवा जैसे विषयों में भाग लेने की भी जांच पड़ताल होती रहे। इन मासिक परीक्षाओं के अंक जोड़कर ही वार्षिक परीक्षा मान ली जाए। भारत में सामाजिक कुरीतियों की भरमार है। धर्मनिरपेक्षता के नाम पर इच्छा चलते रहने की छूट न मिलनी चाहिए। समाज सुधार के कुछ कानून हिंदू संप्रदाय के लिए बने हैं, जबकि दूसरे संप्रदाय उनसे मुक्त रखे गए हैं। बहुविवाह, पर्दा प्रथा जैसी बुराइयां सभी वर्गों से हटनी चाहिए। आरक्षण जाति विशेष को न दिया जाए, जिनकी सामाजिक या आर्थिक स्थिति सचमुच ही गिरी हुई है, उन सभी को आरक्षण का लाभ मिले, जबकि आजकल अनुसूचित जाति के नाम पर सुसंपन्नों को भी वह लाभ मिलता है जो वस्तुतः पिछड़ों को मिलना चाहिए। इन दिनों वनवासी आदिवासी वर्ग सचमुच ही ऐसा है जिसको जन सामान्य के स्तर तक लाने की विशेष चेष्टा की जानी चाहिए। प्रौढ़ शिक्षा की ओर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। सत्तर प्रतिशत प्रौढ़ों की शिक्षा उपेक्षणीय नहीं है। पुरुषों के लिए रात्रि पाठशालाएं और महिलाओं के लिए अपराह्न शालाएं स्वयंसेवी संस्थाओं के माध्यम से चलाई जाएं। इसके लिए ऐसी संस्थाओं के संगठन और संचालन के लिए शासक समुदाय अपने प्रभाव का उपयोग करके लोक सेवी संस्थाओं के निमित्त आवश्यक उत्साह पैदा करें। बाल विवाह, बहुविवाह और बहुप्रजनन, बड़े प्रीतिभोज, भिक्षा व्यवसाय के विरुद्ध कड़े कानून लागू किए जाएं। ढीले पोले कानूनों का रहना न रहना समान है। यदि इन सामाजिक बुराइयों को समुचित ही रोकना है तो लोगों की नाराजी का, वोट कटने का ध्यान रखे बिना इन्हें कड़ाई से लागू करना चाहिए और अपराधियों को ऐसे दंड देने चाहिए जिससे दूसरे के भी कान खुलें। कन्या शिक्षा के पाठ्यक्रमों में उन विषयों को जोड़ा जाए जो उनके पारिवारिक जीवन के हर पक्ष पर प्रकाश डालते हों। साथ ही आपत्ति के समय कुछ कमा सकने जैसे गृह उद्योग भी आवश्यक रूप से पढ़ाए जाए। इन विषयों को बढ़ाने के लिए उनको कम किया जा सकता है जो स्कूल छोड़ते ही विस्मृत हो जाते हैं और कभी किसी काम नहीं आते। छात्र संस्थाओं की मार्फत विद्यालयों का सादा जीवन उच्च विचार की विद्या कार्यान्वित की जाए। इन दिनों वहाँ के वातावरण में उच्च श्रृंखलता के तत्व प्रवेश करते जा रहे हैं। उन्हें निरस्त करने के लिए अध्यापक और विद्यार्थी दोनों मिलजुल कर काम करें। स्वयंसेवी संगठनों की मार्फत प्रौढ़ शिक्षा की ही तरह हर गांव में व्यायामशाला की स्थापना कराई जाए, जिसमें हर स्तर के बाल वृद्धों को उनकी स्थिति के अनुरूप व्यायाम कराए। इसके साथ ही स्वस्थ रहने से संबंधित सभी विषयों का संक्षिप्त समावेश हो। फर्स्ट एड, रोगी परिचर्या, धात्री कला, शिशु पोषण जैसे विषय इन व्यायामशालाओं के साथ ही बौद्धिक शिक्षा के रूप में पढ़ाए जाएं। प्रौढ़ शिक्षा और व्यायाम आंदोलन के लिए ऐसी पाठ्य पुस्तकें रहें जिनमें आज के व्यक्ति, परिवार और समाज की सभी समस्याओं का स्वरूप और समाधान संक्षेप में किंतु सारगर्भित रूप से चलाया जाए। देहातों में ग्रामीणों के सामने उपस्थित सभी समस्याओं के कारण और निवारण बताने वाले छोटे 16 मिलीमीटर के सिनेमाघर बनाए जाएं, जिसके टिकट स्वल्प दामों के हों। उनके लिए सस्ते दामों पर दिखाने के लिए रचनात्मक एवं सुधारात्मक फिल्में एक एक Shantikunj जैसी संस्था बनाती रहे और उसे व्यापक रूप से छोटे छोटे गांव तक पहुंचाने का प्रबंध किया जाए। यह योजना सरकार हाथ में लेने के झंझट में न पड़ना चाहे तो स्वयं सेवी संस्थाओं को यह काम सौंपा जा सकता है। देश में डॉक्टरों, प्रशिक्षित नर्सों एवं इंजीनियरों की अत्यधिक आवश्यकता है। इसके लिए पाँच वर्ष वाला कोर्स थोड़े से प्रतिभावान एवं संपन्न लोग ही पूरा कर सकते हैं। सरकार इनके डिप्लोमा कोर्स दो दो वर्ष के बनाए और उन्हें देहाती क्षेत्रों में काम करने के लिए भेज दे। ग्राम प्रधान देशों में भी कईयों ने ऐसे डिप्लोमा कोर्स जारी किए हैं। शहरों की बढ़ती आबादी और देहातों से शहरों के लिए भगदड़, यह दोनों ही बातें हानिकारक हैं। इसका विकल्प कस्बों को विकसित किया जाना है। कस्बों में उद्योग लगाए जाएं और आसपास के गांव के लिए सड़कें हों। माल लाने ले जाने के लिए हल्के पहियों वाली बैलगाड़ियां बने तो शहरों के विकेंद्रीकरण का काम सरलतापूर्वक चल सकता है। आज की देहाती तथा शहरी कितनी ही समस्याओं का समाधान हो सकता है। गांव में मलमूत्र इर्द गिर्द ही सड़ता रहता है, जिससे दुर्गंध तथा बीमारी तो फैलती ही है, साथ ही कीमती खाद का भी भारी नुकसान होता है। इसके लिए सस्ते बिना सॉकपिट वाले पाखाने, सामूहिक पाखाने, रूड़ी कंकड़ वाले पेशाब घर जगह जगह लगाए जाने चाहिए। कम लकड़ी से जलने वाला चूल्हा भी हर किसी को उपलब्ध हो सके ऐसा प्रबंध किया जाना चाहिए। संभव हो तो हैंडपंप लगाने की योजना को भी सस्ता और सरकारी तंत्र के साथ जुड़ा बनाया जाए। देहाती सस्ते मकानों के लिए खपरेल बनाने की व्यवस्था भी बड़े पैमाने पर जगह जगह की जाए। सीमेंट के ढले हुए पाए भी बन सके तो बढ़ती आबादी के लिए घिच पिच में सड़ने की अपेक्षा सस्ते मकानों की देशव्यापी योजना बन सकती है। इसमें लोहे के स्थान पर बांस का उपयोग हो सकता है। स्थानीय सरकारी तंत्र को यह सभी सुझाव दिए जाएं और जहां जो प्रबंध बन पड़ रहा हो उसमें पूरा पूरा सहयोग दिया जाए।